नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर Topgallant Civil Service Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम हिंदी की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हिंदी के सभी टॉपिक कराए जाएंगे, जैसे MPSI से रिलेटेड, सीटेट से रिलेटेड और मोस्टली जितने भी एग्ज़ाम्स में हिंदी आती है उन सभी एग्ज़ाम से रिलेटेड टॉपिक्स हम इस सीरीज़ में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जो हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया गया है। हमारी एकेडमी से आपको रोज़ करंट अफेयर के वीडियो और भी मोस्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनके वीडियो अवेलेबल कराए जाते हैं, उपलब्ध कराए जाते हैं। अगर वो आप नहीं देखे हैं अभी तक तो वो आप हमारे यूट्यूब चैनल की वीडियो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे वीडियो को कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो आप हमें मेल कर सकते हो या अन्य नेटवर्क, अन्य सोशल साइट्स पर आप हमसे जोड़ सकते हो। इसके अलावा जितने भी करंट अफेयर या हिंदी की जो सीरीज चल रही है इससे रिलेटेड जो पीडीएफ है या इससे रिलेटेड जो मैं क्वेश्चंस दूंगा करने के लिए या क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा, वो भी आपको उसकी पीडीएफ है वो हमारे चैनल में उपलब्ध कराई जाती है, तो आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें। आज की क्लास हम शुरू करते हैं। वर्णमाला। हिंदी भाषा में जो प्रयुक्त सबसे छोटी ध्वनि हमारे मुख से निकलती है उसको हम वर्ण बोलते हैं। ये जो वर्ण है, इस शब्द के जैसे मैंने बोला का, तो इसमें दो अक्षर होते हैं, का प्लस आ। लेकिन ये जो का है, ये जो मैंने का बोला है, इसके आप कोई टुकड़ा नहीं कर सकते, तो ये जो शब्द है वो वर्ण कहलाता है। भाटा, भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो ध्वनि या वर्ण होती है। इसके अलावा जो भाषा की जो सार्थक सार्थक इकाई है, सबसे बड़ी है, वो वाक्य होती है। वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल, मिश्रित, संयुक्त। ये हम आगे पढ़ेंगे। जो वाक्य से छोटी होती है वो उपबंध, उप, सॉरी उपवाक्य, उपवाक्य से जो छोटी होती है वो पदबंध, पदबंध से छोटा जो होता है वो शब्द, शब्द से जो छोटा होता है अक्षर, अक्षर से जो छोटा होता है वो का। अक्षर बोलेंगे हम का को, और जब का को देखोगे तो का प्लस आ, क्योंकि बिना स्वर के तो आप किसी शब्द को बोल ही नहीं सकते। जब आप व्यंजन पढ़ोगे तो उसमें बताऊंगा कि वो सारे व्यंजन को हम बोलते हैं तो उसके साथ भी आ लगता ही है। आप बिना स्वर की सहायता की कोई वर्ड नहीं बोल सकते हो। तो जैसे बात करें कि अगर मैंने यहाँ लिखा है राम, राम एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ, तो इसमें अगर आप देखेंगे कि दो वर्ड, दो अक्षर हैं, एक रा और एक माँ, लेकिन अगर मैं इसमें वर्ण की बात करूं तो रा प्लस आ प्लस माँ प्लस आ, तो ये जो वर्ण शब्द है, ये वर्ण सॉरी वर्ण है वो चार है। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, वही स्वर और व्यंजन। जो स्वर और व्यंजन है ये उच्चारण के आधार पर टोटल पैंतालीस होते हैं, उसमें दस स्वर होते हैं, पैंतीस व्यंजन होते हैं। और जो लेखन के आधार पर होते हैं वो बावन वर्ण होते हैं, इसमें तेरह स्वर होते हैं, पैंतीस व्यंजन और चार संयुक्त व्यंजन होते हैं। तो इसमें जो चार जैसे स्वर वर्ण है, स्वर वर्ण में जो उच्चारण के आधार पर हम बोलते हैं उनमें पहले तो ये आ बड़ा ई छोटी बड़ी यू, ये ये ऋषि को यहाँ छोड़ देंगे और ये अंग आ को छोड़ देंगे। ये जो तीन हैं ये जब हम लेखन के आधार पर आते हैं तो ये जो तेरह स्वर होते हैं उनमें ये तीन ऐड हो जाते हैं। जो व्यंजन है, व्यंजन में का वर्ग में का खा गा गा चा टा ता पा, और जो अंतस्थ व्यंजन है उसमें यर अलावा उसमें सा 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 हा। इसके अलावा जो मैंने कहा था कि संयुक्त जो व्यंजन होते हैं जो हम लिखित आधार पर एक्स्ट्रा मानते हैं वो होते हैं छ, त्र, ज्ञ और इसमें जो छ होता है वो का प्लस सा से बना होता है। जो त्रा होता है वो ता प्लस रा से बना होता है। जो ज्ञा होता है वो जा प्लस जा से बना होता है, झा। और जो स्रा होता है ये सा और रा से बना होता है। तो ये संयुक्त व्यंजन इसलिए कहलाते हैं क्योंकि ये दो दो या दो से अधिक व्यंजन से मिलके बने होते हैं। आगे हम देखते हैं स्वर। वे वर्ण जो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं या जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी अवरोध के या बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है वह स्वर कहलाते हैं। यानी कि जो संख्या है मूल रूप से दस है लेकिन परंपरागत रूप से तेरह मानी जाती है। जो तीन है वो मैंने बताया था, ऋषि, अंग, आ। बाकी के जो दस स्वर होते हैं। स्वरों का वर्गीकरण छह प्रकार से किया गया है। अब हम इसका वर्गीकरण देखते हैं किस किस तरीके से किया गया है और किसमें कैसे पहचानते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे मात्रा या उच्चारण के आधार पर। इसमें दो तरह से बांटा गया, तीन सॉरी तीन प्रकार से बांटा गया है। पहला है ह्रस्व स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है, जैसे आ, ई, उ, ये क्या है, ह्रस्व स्वर हैं तीनों। जिनमें ह्रस्व स्वर से दोगुना समय, क्योंकि छोटा आ बोला तो आ कम लगा, आ बड़ा बोलेंगे तो दोगुना टाइम, या तो ज़्यादा समय लग रहा है, थोड़ा ज़्यादा दोगुना लग रहा है। तो ये दीर्घ स्वर है वो सात होते हैं। जो दीर्घ स्वर वो दो शब्दों के योग से बने होते हैं, जैसे आ आ आ से मिलके बना है, ई ई ई से मिलके बनी है, उ उ उ से मिलके बना है, ए आ प्लस ई से मिलके बना है, ए आ प्लस ए से मिलके बना है, ओ आ प्लस औ से मिलके बना है।
इसके बाद जो इसका जो तीसरा प्रकार है वो है प्लुत स्वर। इसमें ये उस ये स्वर उन स्वरों को कहते हैं जिसके उच्चारण में ज़्यादा समय लगता है। जैसे हम जब बोलते हैं ओ, तो इसमें बात किस, जो मैंने ओम शब्द बोला इसको खींचा है, इसमें समय लगा बोलने में। और इस तरह के जो शब्द हैं वो प्लुत स्वर कहलाते हैं। जैसे सुनो, राम, ये जो हैं ये सभी प्लुत स्वर कहलाते हैं। जीभ के प्रयोग के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, अर्घ अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। जो अग्र स्वर है, इस वर्ण के उच्चारण में जीभ का, हमारे जो हमारी जीभ है उसके आगे का भाग काम करता है, वह है अग्र स्वर। जीभ का अग्रभाग काम करता है तो अग्र स्वर, जैसे ई, ई, ए, आई। मध्य स्वर में आ, फर्स्ट स्वर में आ, उ, उ, ओ, आई, औ सॉरी। उसके बाद अगला मुख द्वार के आधार पर, तो जो मुख द्वार है इसके आधार पर भी स्वरों का विभाजन किया गया है, जो कि चार भागों में इसको विभाजित किया गया है: विवृत स्वर, अर्ध विवृत स्वर, अर्ध संवृत स्वर और संवृत स्वर। जो विवृत स्वर है, विवृत स्वर में मुख द्वार अधिक खुलता है, जैसे हम बोलते हैं आ। जबकि जो अर्ध विवृत स्वर है इसमें विवृत स्वर, जो विवृत स्वर के उच्चारण में हमने जितना मुख खोला था उसकी तुलना में थोड़ा कम खुलता है, जैसे आ, ए, ओ, औ। जो अर्ध संवृत स्वर है इसके उच्चारण में जो मुख्य द्वार है वो संवृत स्वरों से कुछ अधिक खुलता है। जैसे संवृत में सबसे कम खुलता है तो इसमें संवृत से थोड़ा ज़्यादा खुलता है, जैसे ए, औ, और संवृत में सबसे कम ई, ई, उ, उ। कुछ वर्णों के उच्चारण स्थान हैं, जैसे कुछ वर्णों के उच्चारण स्थान हैं, जैसे नासिका से जब आप बोलते हो तो अंग, णा, ज, णा, नामा, ये नासिका के साथ आप बोलते हो। दंत, दांतों के द्वारा जो आप बोलते हो वो राला, दंत, दांत बिल्कुल मूल दांत दांत से सिर्फ बोलते हो। जो दंत मूल है ये दांत की जो जड़ है उसके द्वारा हम बोलते हैं। और जो दंत है ये दांतों से आप बोलते हो। ता, था, दा, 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 तावर का पूरा। इसके अलावा जो सा है वो भी आप दांतों से ही बोलते हो। दंत व होंठ को मिला के आप वाह बोलते हो। होंठ, सिर्फ होंठ को मिला के उ, उ, पा, वर्ग, पावर के जितने होते हैं वो सारे आप बोलोगे, फा, फा, वा, वा। होंठ प्लस होंठ प्लस कंठ को मिला के आप ओ, औ, अम, ये आप ओंठ ओंठ प्लस कंठ को बुला के बोलोगे। मूर्धन्य जो है ऋषि और टा वर्ग और सा, ये आप इससे बोलोगे। मुंह के जो भीतरी, जो मुंह के भीतर जो ऊपरी छत है, इसका जो अगला भाग है उससे मिला के आप टा वर्ग टा ठा डा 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 पूरा बोलोगे, सा भी उसी से बोलोगे। तालु जीभ से ई ई चा का पूरा वर्ग या और सा, ये आप जी जीभ के थ्रू बोलोगे। इसके बाद जो अगला है वो है कंठ। कंठ प्लस तालु, इन दोनों को मिला के ए आई आप दोनों बोलोगे। केवल कंठ के द्वारा आ आ आह अम आह, या का वर्ग में का खा गा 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 या फिर हा, ये सभी आप कंठ से बोलोगे। ओंठ की स्थिति के आधार पर ये दो प्रकार के होते हैं, वृतमुखी स्वर या गोलक स्वर। ये वह हैं जिनमें ओंठों का आकार गोल रहता है, जैसे उ उ ओ औ अ। अवृतमुखी है, इसमें ओंठ का जो आकार है वो गोलाकार नहीं होते, अ आ ई ई ए आई। हवा व मुंह से ना, हवा के नाक व मुंह से निकलने के आधार पर इन्हें दो भागों में बांटा जाता है। जैसे मौखिक स्वर में हवा केवल मुंह से निकलती है, जैसे आ आ ई। देखिए अनुनासिक में अ आ ई, ये जिसमें हवा मुंह व नाक दोनों से निकलती है वो अनुनासिक कहलाते हैं, जिसमें सिर्फ मुंह से निकलती है वो मौखिक स्वर कहलाते हैं। आगे घोषत्व के आधार पर भी तो जिन शब्दों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां पास पास रहती हैं या उनमें हल्का नाद या कंपन होता है, मोस्टली जितने भी स्वर हैं वो सभी घोष ही होते हैं। आ आ ई ई ओ उ, ये सभी घोष स्वर कहलाते हैं। जबकि अघोष स्वर में ये जो स्वर तंत्रियां होती हैं हमारी, ये पास पास नहीं रहती हैं, इनमें घर्षण नहीं होता। जैसे जाइत, जब हम बोलेंगे जाइत तो ई का इतना ज़्यादा आप देखोगे, बोल के देखोगे तो उसमें कुछ नाद या कंपन कंप नहीं हो रहा है। और होत, होत का ऊ। व्यंजन अब हम पढ़ेंगे। व्यंजन क्या होते हैं, मैंने कहा बताया था अभी जब मैं, मैं आपके साथ शुरू किया था, डिस्कस किया था इस क्लास का, कि व्यंजन वो हैं कि स्वरों की सहायता से जितने भी वर्ड हम बोलते हैं वो सभी व्यंजन कहलाते हैं। या व्यंजन वर्ण हम जितने भी बोलते हैं वो सभी स्वर की सहायता से ही हम बोल सकते हैं। स्वर जो स्वर शब्द है उसके बिना व्यंजन का उच्चारण नहीं है। जैसे आ मैंने बताया कि अगर का भी आप बोलोगे तो उसमें आ आएगा, खा भी आप बोलोगे तो उसमें भी आएगा, गा बोलोगे उसमें भी आएगा, चा बोलोगे उसमें, हर एक व्यंजन में आ आएगा। जो व्यंजन के जो प्रकार होते हैं वो तीन होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तो ये जो इनके प्रकार हैं, कई बार इनसे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आता है। जैसे स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है तो सत्ताईस है, अंतस्थ व्यंजन की चार है, ऊष्म व्यंजन की चार।
आगे देखते हैं, सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्पर्श व्यंजन। तो जो स्पर्श व्यंजन है, स्पर्श का अर्थ होता है छूना। ये जो स्पर्श व्यंजन आपने बोला है, जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय जीभ मुंह के किसी भाग को टच करे, जैसे कंठ हो, तालु हो, मूर्धा हो, दांत हो या होंठ का या आपस में स्पष्ट करें, उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। ये पच्चीस होते हैं, मैंने अभी बताया, पच्चीस ही बता, नहीं सॉरी गलती गलत ले हो गया, ये सत्ताईस व्यंजन होते हैं। का वर्ग जो है, का खा गा ड, ये सभी कंठ का, ये तालु का, ये मैं आपको पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ अभी, ये मूर्धा, ये दांतों का और ये होंठों का। ये जो सत्ताईस हुआ है ये इन दोनों को मिला के हुआ है, वरना तो पच्चीस थे। ये नुक्ता वाले हैं, डा और डा। इसके बाद घोषत्व के आधार पर व्यंजन वर्ण के दो प्रकार, दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है। पहला अघोष, दूसरा सघोष। तो जो अघोष शब्द है वह हर वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण अघोष कहलाता है। क्या जैसे जो का वर्ण है उसका का खा, चा वर्ण का चा और छा, टा वर्ण का टा ठा और टा वर्ण का ता धा। ये हर वर्ग का पहला व दूसरा वर्ण जो होता है वह अघोष व्यंजन वर्ण कहलाता है। जबकि जो सघोष व्यंजन वर्ण है वह हर वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा। जैसे का का वर्ण का लेंगे तो गा, घा, डा, णा। चा वर्ग का लेंगे तो जा, झा, णा। टा वर्ग का लेंगे तो दा, धा, ना। ता वर्ग का लेंगे तो बा, भा, मा। हर वर्ण का तीसरा, चौथा, पांचवा शब्द सघोष व्यंजन वर्ण कहलाता है। प्राणत्व के आधार पर व्यंजन वर्ण के दो प्रकार होते हैं, एक अल्प प्राण, दूसरा महाप्राण। इसमें लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहते हैं कि सर ये कैसे होता है। तो जो अल्प प्राण है, जिन वर्णों के उच्चारण में मुंह से कम हवा निकलती हो वो अल्प प्राण कहलाते हैं, यानी उनमें जान ही नहीं लगती हो, आराम से हम नॉर्मली बोल देते हैं, वो अल्प प्राण कहलाते हैं। अब कैसे पता चले, तो जितने भी वर्ग हैं का, खा, गा, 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 का, चा, टा, था, उसमें पहला व तीसरा, तीसरा सॉरी तीसरा व पांचवा जो व्यंजन है, हर वर्ग का तीसरा और पांचवा जो वर्ण है वह अल्प प्राण कहलाता है। जैसे जो का वर्ण है, का वर्ण का सॉरी, का, गा और अड़ा। चा वर्ग का चा, जा और अड़ा। ता वर्ग का टा, सॉरी, टा वर्ग का टा, अणा और अणा। ता वर्ग का ता, दा और ना। जबकि महाप्राण किसे कहेंगे? महाप्राण वह है जिन वर्णों के उच्चारण में मुंह से ज़्यादा हवा निकलती हो या फिर डायरेक्ट हर वर्ग का दूसरा व चौथा अक्षर। जैसे का वर्ग की अगर हम बात करें इसमें तो का वर्ग में खा इसका दूसरा है और घा इसका चौथा है, ये दोनों अक्षर महाप्राण कहलाएंगे। जबकि चा वर्ग में आएंगे तो छा छा, ये दोनों महाप्राण हैं। टा वर्ग में आएंगे तो ठा णा, ये दोनों हैं। और ता में आएंगे तो धा धा आएंगे या फा मा, ये सभी महाप्राण कहलाते हैं। अब हम बात करते हैं अंतस्थ व्यंजन। अंत का मतलब होता है मध्य, बीच, या इस अंतस्थ, हस्त का मतलब होता है स्थित। तो जिन व्यंजनों का उच्चारण स्वर व व्यंजन के मध्य होता है या उच्चारण के समय जिन्ना मुख्य किसी जीव, जो जीभ है हमारी, वो किसी मुख्य किसी भाग को स्पर्श नहीं करती, वह है अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। ये चार होते हैं, मैंने पहले बताया था। ये आप याद रखना कि स्पर्श व्यंजन की संख्या सत्ताईस, अंतस्थ की चार और उस व्यंजन की संख्या चार होती है। तो जो अंतस्थ व्यंजन होते हैं वो या, रा, ला, वा, आप बोल के देखोगे तो ये मुख्य किसी भाग को स्पर्श नहीं कर रहे। जो ऊष्म व्यंजन है उसमें है, ऊष्म का अर्थ होता है गर्म, तो ऐसे अर्थ बता रहे हैं। इसके बाद जो जिन वर्ण जो हम शब्द उच्चारण करें वह बोलते समय जो हवा है वो मुख के विभिन्न भागों से टकराए, सांस में गर्मी पैदा करते उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। जैसे सा सा सा, हा, ठीक है। जो ऊष्म व्यंजन भी हमारे चार होते हैं। तो आज की क्लास में वर्णमाला के लिए इतना ही। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपके साथ समय समय पर डिस्कस करता रहूँगा, ये आप याद रखें। बाकी अगली वीडियो में हम शब्द पढ़ेंगे, सबसे रिलेटेड जो जो जितनी भी बातें, शब्द कितने प्रकार के होते हैं, वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.